आज मैंने बनाया है बहुत ही टेस्टी वाला, आप सोच रहे होंगे ये क्या है? ये है कटहल का कोरमा। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ रितु। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं मैंने एक कटहल कोरमा कैसे बनाया है। इसको बनाने के लिए फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर लिया है बढ़िया सा कटहल, बिल्कुल ताज़ा वाला, जिसका मैंने छिलका उतार लिया है और बहुत अच्छी तरह से इसे वॉश कर लिया है। गैस पर मैंने रखी है कढ़ाई, उसमें मैंने डाला है मस्टर्ड ऑयल और उसमें हम क्या करेंगे, इस कटहल को बहुत अच्छी तरह से गोल्डन फ्राई कर लेंगे। ये बहुत ही बढ़िया बनता है फ्रेंड्स, आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करना। ये देखिए कटहल हमारा बिल्कुल गोल्डन ब्राउन बन गया है, अच्छी तरह से ये फ्राई हो गया है। अब हम क्या करेंगे, इसको तेल में से निकाल लेंगे और एक प्लेट पर टिश्यू पेपर पर रख देंगे ताकि जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाए। चलिए अब चलते हैं इसके दूसरे प्रोसेस पर। मैंने एक बाउल लिया है जिसमें मैंने डाला है चार टेबल स्पून दही, हाफ टी स्पून डाली है कश्मीरी लाल मिर्च, एक टी स्पून डाला है पिसा हुआ धनिया, वन फोर्थ टी स्पून डाला है हल्दी पाउडर और वन फोर्थ टी स्पून डाली है पिसी हुई काली मिर्च। थोड़ी सी मैंने यहाँ पर डाली है लाल मिर्च भी, जो हम रोज़ खाने में यूज़ करते हैं, क्योंकि जो कश्मीरी लाल मिर्च होती है फ्रेंड्स वो तीखी नहीं होती है, तो उसको तीखा बनाने के लिए मैंने थोड़ी सी इसमें लाल मिर्च भी यूज़ करी है। आप इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। दही जो आप फ्रेंड्स लीजिएगा वो बिल्कुल भी खट्टा नहीं होना चाहिए, बिल्कुल ताज़ा दही होना चाहिए। अब इसको हम साइड में रख देते हैं और अब बनाते हैं कोरमा के लिए बिरिस्ता, यानी प्याज हम लेंगे तीन, उनको ऐसे मोटा मोटा सा चॉप कर लीजिए और इनको ऑयल, खूब तेज़ ऑयल में अच्छी तरह से फ्राई कर लीजिए। बस ये भी देखिए भुन गया है। जब आपको लगे हल्का हल्का सा ब्राउन हो गया ना फ्रेंड्स, तो बस इसको उसी समय तुरंत आप तेल में से निकाल लीजिए, क्योंकि होता क्या है कि ये इसमें इतनी हीट होती है प्याज में कि तेल से निकालने के बाद भी थोड़ा बहुत ब्राउन हो जाता है। तो इसको आप फटाफट से निकाल लीजिए और एक प्लेट के ऊपर आप इसको फैला दीजिए। जब ये अच्छी तरह से ठंडा हो जाए तब आप क्या करिए, इसको मिक्सी का एक जार लीजिए और उसमें डाल के इसका एक बढ़िया सा पेस्ट बना लीजिए। अगर आपको लगे कि ये अच्छी तरह से पिस नहीं रहा है तो आप एक दो टेबल स्पून इसमें पानी भी डाल दीजिए। ये लीजिए, ये कटहल कोरमा के लिए बढ़िया सा हमारा प्याज का पेस्ट भी रेडी हो गया। अब जो तेल कढ़ाई में बच गया था उसमें मैंने डाला है एक टेबल स्पून भर के देसी घी और बस इसको अच्छी तरह से मिक्स कर दीजिए। अब कोई भी मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, बस अब हम बनाते हैं कटहल का कोरमा। इस तेल में हम डालेंगे सबसे पहले कटहल और डालेंगे जो हमने दही के साथ में पेस्ट बनाया था ना सब मसालों का, वो डाल दीजिए। गैस की आंच बिल्कुल धीमे कर दीजिए। ये डाला है मैंने एक बड़ा टेबल स्पून भर के अदरक लहसुन का पेस्ट। ये मैंने कुछ खड़े गरम मसाले लिए हैं, दो तेज पत्ते लिए हैं, एक बड़ी इलायची ली है, दालचीनी ली है थोड़ी सी, दो लौंग लिए मैंने और दो हरी इलायची ली है। इनको भी हम इसके ऊपर ऐसे ही डाल देंगे। अब इस पर डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। इसमें कोई खास मेहनत नहीं है, बस थोड़ी सी मेहनत होती है जो हमें शुरू में करनी थी, कटहल को भूनना और ये प्याज के पेस्ट को भूनना। और ऊपर से डाल देंगे इसमें जो प्याज को तल के हमने पेस्ट बनाया था ना, इसको भी हम इसमें डाल देंगे। और नमक डाला है मैंने इसमें स्वाद अनुसार। और इन सभी चीज़ों को आप अच्छी तरह से मिक्स कर दीजिए। अगर वीडियो अच्छी लग रही है फ्रेंड्स तो मेरे चैनल को लाइक करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और मेरी वीडियो को अपनी फैमिली एंड फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिए ताकि जो भी वीडियो मैं आपके पास लेकर आऊँ उसका आपके पास नोटिफिकेशन फ़ौरन आ जाए। जो लोग फेसबुक पर मेरी वीडियो को देख रहे हैं वो मेरे फेसबुक पेज को फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें।
थोड़ा सा आप इसमें पानी डाल दीजिए और इसको ढक दीजिए और धीमी आंच पर इसे पाँच सात मिनट के लिए आप पकने दीजिए। बीच बीच में आप इसे एक दो बार चला ज़रूर लीजिएगा। अब मैंने इसको खोल कर देखा है, बीच में मैंने इसे एक दो बार चला लिया था। थोड़ा सा मैंने डाला है इसमें गरम मसाला पिसा हुआ, इसको अच्छी तरह से मिक्स करिए। तो आइए चेक करते हैं कि ये गला है कि नहीं। इस तरह से आप कटहल का एक पीस निकालिए और उसको नाइफ से ऐसे कट करके देखिए। अभी इसमें फ्रेंड्स थोड़ी सी कसर लग रही है, गल तो गया है लेकिन अभी थोड़ा सा इसको गलना और चाहिए। तो मैं इसे दोबारा ढक के एक बार थोड़ा सा और पकाऊंगी। ये बहुत ही टेस्टी बनता है कटहल कोरमा। आप मेरे कहने पर इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, मैं गारंटी लेती हूँ आपके घर में ये सबको बहुत पसंद आएगा। चलिए आइए इसे फिर से खोल के देखते हैं। तो लीजिए देखिए, लग रहा है ना बहुत ही यमी, माउथ वाटरिंग लग रहा है, बिल्कुल मुंह में पानी आ जाए इसे देखकर। लास्ट में हम डालेंगे इसमें एक चुटकी पिसा हुआ जायफल। जायफल का फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा लगता है, अगर आपके पास है तो आप इसमें ज़रूर डालिएगा। बस ऊपर से हम डाल देंगे इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया। बनके बिल्कुल रेडी हो गया है हमारा टेस्टी वाला कटहल कोरमा। आजकल मार्केट में बहुत अच्छा कटहल आ रहा है, इससे पहले कि कटहल का सीज़न ख़त्म हो जाए आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। आइए मैं इसे आपको प्लेट में सर्व करके दिखाती हूँ ये कितना टेस्टी बना है। आप इसको रोटी के साथ खाएं या परोठों के साथ खाएं, ये बहुत ज़्यादा यम लगता है। ये देखिए लग रहा है ना बहुत ही मसालेदार टेस्टी कटहल कोरमा। ये देखिए कितनी बढ़िया तरीके से ये गल गया है, बिल्कुल मसाले में लगा लिपटा कटहल बहुत ही बढ़िया बना है ये। आइए इसे हम सर्व कर लेते हैं। ये लीजिए बनके बिल्कुल रेडी है हमारा टेस्टी वाला कटहल कोरमा। आप इसे एक बार ज़रूर ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी है मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो को शेयर कीजिए। जल्दी मिलूंगी मैं आपसे ऐसी नई नई वीडियोज़ के साथ में। Bye bye.